Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello everyone, welcome to the speed test discussion. आज हम लोग जो स्टेट में ST 44 नंबर था उसमें जो मैथ्स के क्वेश्चंस हैं उनका डिस्कशन कर लेते हैं, उनके आंसर्स क्या थे और कैसे उन्हें सॉल्व करना जल्दी जल्दी से। तो भाई क्या है, जो हमारा 21 नंबर क्वेश्चन था वो ये था कि 96% population of a town is this. एक टाउन की 96% जनसंख्या हमारे पास थी, ठीक है। इसका मतलब सीधी सी बात ये है, आपको 96% की वैल्यू दे रखी है। 96% की वैल्यू कितनी है, 230 और कितना 40। हम्म, और बताना है टोटल पॉपुलेशन। भाई किसी भी जगह की टोटल पॉपुलेशन 100% होती है, तो आप यहाँ से 100% काउंट कर लो। 100% का मान कितना हो जाएगा, 23040 डिवाइडेड बाय 96 और मल्टीप्लाइड बाय 100। थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं इसको। 4 से डिवाइड करें इसको 24 बार, तो 4 5 हो जाएगा आपको 20, 7 टाइम 6 टाइम 0 टाइम। 24 का स्क्वायर होता है 576, यानी कि 240 बार कैंसिल होगा। तो यहाँ से हमारी पॉपुलेशन आ जाएगी 1 2 3 24,000, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आंसर बनेगा। नेक्स्ट, ए बी और सी है, इन्होंने इन्वेस्ट किया है अपना कैपिटल, निवेश है उनका किस अनुपात में है, 2 3 5 में, ठीक है। तो ए उसके बाद बी और फिर सी, 2 अनुपात 3 अनुपात 5। इसके बाद क्या हुआ भाई, उनका प्रॉफिट, लाभ, ये आपका कैपिटल है, ये उनका प्रॉफिट है। प्रॉफिट किस अनुपात में भाई, प्रॉफिट है उनका 5 3 और 2 के अनुपात में, 5 रेशियो 3 रेशियो 12 के अनुपात में। तो बताना है उनके टाइम का अनुपात क्या होगा। भाई प्रॉफिट इक्वल्स टू होता है कैपिटल मल्टीप्लाइड बाय टाइम, तो टाइम क्या हो जाएगा, प्रॉफिट अपॉन कैपिटल, यानी कि प्रॉफिट अपॉन कैपिटल कर दो तो क्या बनेगा आपका 5/2। यहाँ प्रॉफिट अपॉन कैपिटल करेंगे तो 1 आ जाएगा, यहाँ प्रॉफिट अपॉन कैपिटल करेंगे तो 12/5 आ जाएगा। अब ये आपके भिन्न के रूप में रेशियो, इसको कन्वर्ट कर लें, नॉर्मलाइज कर लें। 2 और 5 का एलसीएम 10 है, पूरे में 10 से गुणा कर दें, पूरे रेशियो में 10 से गुणा कर दें, जो हर में होता है उसकी गुणा कर दें, तो क्या आ जाएगा आपका 2 पंजे 10, यानी कि ये बनेगा आपका 25। 25 वाला कोई है क्या, देखो 25 वाला एक ही है, तो हम सीधे पहला वाले आंसर लगा सकते हैं, बाकी चाहे तो पूरा कैलकुलेट कर लें। 25 और दूसरा क्या हो जाएगा आपका 10, और तीसरा क्या हो जाएगा आपका 5 से इसको काटेंगे 2 बार, तो यह आ जाएगा आपका 24। ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर बन जाएगा। एक आयताकार पार्क है 17 मीटर और 13 मीटर लंबाई चौड़ाई का, ठीक है। इसके चारों ओर एक रास्ता ऐसे बना दिया गया, सराउंड्स लिखा है ना, सराउंड्स, सराउंड यानी कि चारों 4 मीटर चौड़ा पार्क है, तो भाई 4 मीटर है तो 4 मीटर लंबाई ऊपर बढ़ेगी, 4 मीटर नीचे बढ़ेगी, तो ये जो आपका 17 मीटर का है ये आपका क्या हो जाएगा, 25 मीटर का हो जाएगा।
और जो आपकी चौड़ाई तेरह मीटर की है, चार तेरह और आठ कितना हो जाएगा, इक्कीस मीटर हो जाएगा। हमें रास्ते का क्षेत्रफल, ये बीच वाला हिस्सा बताना है कितना आएगा। तो क्या करेंगे, बाहरी क्षेत्रफल से आंतरिक क्षेत्रफल माइनस कर दें, एक्सटर्नल एरिया से इंटरनल एरिया माइनस कर दें। तो एरिया ऑफ ट्रैक, रास्ते का क्षेत्रफल एल इंटू बी, भाई आयत आयत का ही क्षेत्रफल लगेगा, पच्चीस गुणा इक्कीस माइनस सेवनटीन मल्टीप्लाइड बाई थर्टीन। जब इस बाहर वाले से अंदर वाला हिस्सा हटा देंगे तो बीच का ट्रैक ही बचेगा। तो पच्चीस से कम पच्चीस का पाँच हासिल दो, पच्चीस दूनी पचास और दो बावन, माइनस सत्रह तीन इक्यावन का एक हासिल पाँच, सत्रह एकम सत्रह पाँच बाईस। अब देखो भाई पाँच में से एक घटाओ चार आएगा, चार कहाँ पर है, एक ही में, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा। चाहे तो पूरा कैलकुलेट भी करके देख लें तो थ्री जीरो फोर आ जाएगा। ठीक है, अगला सवाल, एक आदमी है जो 160 किलोमीटर 10 घंटे में जाता है, कुछ दूरी जाता है वो साइकिल से 8 की स्पीड से और कुछ जाता है बाइक से यानी कि 48 की स्पीड से। तो दोनों दूरियां कितनी कितनी तय की हैं उसने बाइक और स्पीड से बताना है। तो एलिगेशन से इसको हल कर लें। ठीक है, क्या होगा, some travel cycle, C for cycle है उसकी स्पीड है एट, बी फॉर बाइसिकल भी है, बाइक है क्या, हाँ बाइक, बाइक की स्पीड कितनी है फोर्टी एट, पूरी स्पीड कितनी है 160 किलोमीटर 10 घंटे में गया, यानी कि कुल स्पीड कितनी है पूरे मिक्सचर की, इन दोनों को मिलाया जाए तो स्पीड कितनी है सिक्सटीन। यहाँ पर इसका अंतर कितना आ जाएगा आपका बत्तीस और ये कितना आ जाएगा आठ, चार अनुपात एक। अब बात आती है डाउट कि ये रेशियो किस चीज़ का है, तो हमारा स्पीड इक्वल्स टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। ठीक है, जो बेस होता है हमेशा रेशियो उसी का आएगा। तो जब भी आप चाल में अनुपात लगाओगे, एलिगेशन लगाओगे तो आपको समय का अनुपात मिलेगा। टोटल कितना हो गया पाँच, और क्वेश्चन में कितना बोला है दस घंटे, तो एक यूनिट का मान दो घंटे और चार यूनिट का मान आठ घंटे, मतलब साइकिल से गया वो आठ घंटे और बाइक से गया दो घंटे। ठीक है, तो डिस्टेंस कितनी होगी, डिस्टेंस बाई सी, साइकिल लगा लें तो साइकिल से तो जाता है वो चार आठ घंटे, आठ घंटे, और उसकी चाल कितनी थी भाई आठ किलोमीटर प्रति घंटा, तो एट मल्टीप्लाइड बाई एट, तो डिस्टेंस सी फॉर साइकिल यानी कि चौंसठ किलोमीटर हो गई। देखो चौंसठ वाला कोई है क्या, एक ही है, आंसर लगा दो, दूसरा वाला कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सत्तर नब्बे सत्तर छियासी पचपन एक सौ पाँच है, ठीक, कैलकुलेट भी करेंगे तो छियानवे आ जाएगा। अगला, सैंतीस साल का एक व्यक्ति है, उसके दो बच्चे हैं आठ और तीन साल के, कितने वर्ष बाद, यानी कि हमें वर्ष बताने हैं कि व्यक्ति की जो आयु है बच्चों की आयु का दोगुना हो जाएगी। तो भाई सैंतीस साल का है, मान लिया एक्स वर्ष बाद ऐसा होता है, ठीक है, तो बच्चों की आयु में भी क्या होगा, दोनों की आयु में एक्स एक्स वर्ष जुड़ जाएगा और दोगुना हो जाएगी, मतलब कि दो बटा एक बनेगा बच्चों की आयु का दोगुना। ठीक है, तो आप ऐसा भी करते हो दो से गुणा इसके बराबर, या फिर ऐसा कर लो दो बटे एक के बराबर, तो ये क्या बनेगा, सैंतीस प्लस एक्स बराबर आठ तीन ग्यारह प्लस टू एक्स, माई गुणा कर दो, ग्यारह की दो से गुणा बाईस प्लस चार एक्स, तो यहाँ से आपका तीन एक्स बराबर आ जाएगा आपका पंद्रह, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा पाँच, तो पाँच वर्ष बाद ऐसा होगा, ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, एक व्यक्ति ने बारह सौ रुपये में वस्तु खरीदी और दो सौ रुपये अपने पास से खर्च किए, तो कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य कितना हो गया, बारह सौ प्लस दो सौ, यानी कि टोटल चौदह सौ रुपये के तो उसने अपने पास से लगा दिए। आगे क्या हुआ, रिपेयर के बाद सोलह सौ अस्सी बेच दिया, सीपी कितना हो, एसपी विक्रय मूल्य कितना हो गया वन सिक्स एट जीरो। भाई चौदह सौ की वस्तु को सोलह सौ अस्सी बेचा जाएगा तो दो सौ अस्सी का प्रॉफिट है, ऑब्वियस सी बात है, दोनों का अंतर कर दो तो प्रॉफिट का परसेंटेज क्या आ जाएगा, दो सौ अस्सी का प्रॉफिट लिया जा रहा है चौदह पे, चौदह सौ पर मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड, ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से हमारा आंसर क्या आ जाएगा बीस परसेंट, ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। अगला सवाल, रविंद्र जडेजा ने क्या किया, चालीसवें मैच में बहत्तर रन बना दिए और उसका एवरेज पॉइंट सेवन बढ़ गया, मतलब पहले जो था उससे पॉइंट सेवन बढ़ गया, तो कुल रन कितने बनाए बताओ। तो भाई चालीस से पहले क्या होगा, चालीस से पहले उनतालीस मैच खेले होंगे, ठीक है, तो हमने मान लिया let initial average, initial average मान लिया प्रारंभ में जो उसका एवरेज है एक्स है, एक्स का मतलब क्या, हर एक पारी में एक्स रन बनाएगा। अब तो रन कितने हो जाएंगे उसके पास, रन स्टार्टिंग में फर्स्ट कंडीशन लिख लेते हैं थर्टी नाइन एक्स रन। अब सेकंड कंडीशन में कितने होंगे, अब सेकंड कंडीशन में कितने होंगे, या फिर ऐसा समझें उसका जो औसत है वो पॉइंट सेवन बढ़ गया, मतलब x से x प्लस पॉइंट सेवन हो गया, ठीक है, x प्लस पॉइंट सेवन हो गया, और मैच कितने हो गए चालीस, तो चालीस मैचों के रन चालीस x प्लस जीरो पॉइंट सेवन, उनतालीस मैचों के रन उनतालीस एक्स, दोनों का अंतर क्या होना चाहिए, बहत्तर के बराबर होना चाहिए। भाई चालीस मैच में जितने रन बनाए, उनतालीस मैच में जितने रन बनाए, दोनों का अंतर कर दिया जाए तो एक मैच के डिफरेंस आ जाएगा, वो आपके बहत्तर रन के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्या बना, चालीस एक्स प्लस अट्ठाईस, क्योंकि पॉइंट में जीरो कम हो जाएगा, माइनस उनतालीस एक्स बराबर बहत्तर, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा यहाँ से बहत्तर है तो सत्तर बीस नब्बे आठ अट्ठानवे, ठीक है, ये कितना हो जाएगा हमारा चालीस एक्स और ये अट्ठाईस हो जाएगा, ठीक है। अच्छा माइनस होगा जाके बहत्तर माइनस अट्ठाईस, ठीक, अट्ठाईस दो तीस यानी कि चवालीस आ गया, एक्स का मान चवालीस आ गया। टोटल रन बताने हैं, टोटल रन, तो भाई एक्स में आपका पॉइंट सेवन बढ़ गया, पॉइंट सेवन बढ़ गया यानी कि फोर्टी फोर पॉइंट सेवन और चालीस पारी से मल्टीप्लाई कर दो, ये तो जीरो कैंसिल हो जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस का आठ, आठ कहाँ पर है ऑप्शन नंबर ए में, ये हमारा आंसर हो जाएगा। चाहे तो मल्टीप्लाई कर लें, वैसे जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। सोलह सत्रह अठारह का आठ असल एक, सत्रह अट्ठासी आ जाएगा, ठीक है, तो यूनिट डिजिट से ही कर लें।
H C F of two number is twenty, L C M two twenty five, एक नंबर दे रखा है। हमें पता है पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या बराबर होता है आपका एच सी एफ यानी कि मासा गुणा लासा, और लासा कितना है इसका 225। इसको हल कर लेते हैं तो 75 की 3 से गुणा की जाए 225 होता है, तो दूसरी संख्या जो हमारे पास क्या आ जाएगी आपके पास 60 आ जाएगी। ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर बन जाएगा। एक मिक्सचर है अल्कोहल और वाटर का, का रेशियो है चार अनुपात तीन है, चौदह लीटर पानी उसमें ऐड कर दिया गया, ठीक है, अल्कोहल और वाटर चार अनुपात तीन, ठीक। अब चौदह लीटर ऐड किया गया पानी, पानी ऐड कर रहे हैं वाटर, तो अनुपात कितना हो गया तीन अनुपात चार। भाई सीधी सी बात है, आप जब पानी ऐड करोगे तो पानी का अनुपात बदलेगा, अल्कोहल तो सेम रहेगा, तो पहले अल्कोहल को बराबर करो, यहाँ हो जाएगी तीन से गुणा, यहाँ पर चार से गुणा, तो इस पूरी समीकरण में तीन से गुणा, यहाँ पर चार से गुणा। अब देखो क्या होता है, अब क्या करना है, पूछा क्या है, find the quantity of alcohol in mixture. अच्छा मिश्रण में अल्कोहल की क्वांटिटी बतानी है, तो देखो भाई तीन तीन नौ और चार चौक सोलह, पानी आपका नौ से सोलह हो गया तो सात ऐड हुआ, सात नहीं हुआ है चौदह लीटर है, तो एक यूनिट का मान दो लीटर के बराबर आ जाएगा, दो लीटर के बराबर आ जाएगा। बताना क्या है, अल्कोहल की मात्रा, अल्कोहल कितना है तीन चौक बारह, भाई दूसरे वाले में देखो यहाँ पर अल्कोहल कितना है तीन गुणा चार बारह, तो यानी अल्कोहल कितना हो जाएगा बारह की दो से गुणा कर दें चौबीस लीटर आ जाएगा हमारा आंसर ये, ठीक है। हाँ, find the quantity of alcohol in the mixture. अगला सवाल था कि चौरासी सौ रुपये हैं, ग्यारह जीरो छियालीस बन गए आठ पॉइंट सात पाँच परसेंट के रेट से, टाइम हमें पता नहीं है। अब इसी टाइम से छियानवे सौ रुपये में आपको कितना इंटरेस्ट मिलेगा समान दर से, तो पहले इसमें हम सॉल्व करने का तरीका क्या है, आप चौरासी सौ और ग्यारह छियालीस का अंतर करिए तो वो हमारा एक नंबर आएगा, ठीक, दोनों के बीच का। फिर S I equals to P R T upon hundred, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ लगाएंगे, तो वहां से हमें समय निकल के आएगा और उस समय से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर फिर से फार्मूला लगाएंगे, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ, तो आपको ब्याज मिलकर आएगा। ऐसा कर सकते हैं, थोड़ा लेंदी प्रोसेस है। या फिर क्या करें, पहले आप देखो चौरासी और ग्यारह जीरो छियालीस में कितना अंतर है, ठीक है, ग्यारह जीरो छियालीस और आपका चौरासी सौ, तो कितना अंतर रहेगा छः चार और छः दो छब्बीस छियालीस, ठीक है। हमें समय निकालना है तो समय क्या आएगा आपका, हमें सॉरी ब्याज निकालना है, ब्याज क्या आएगा, interest P two upon P one, यानी कि बाद वाली मूलधन बटे पहला वाला मूलधन, और गुणा कर दें उसका ब्याज से, तो देखो क्या आता है, चार से इसको काट दो इक्कीस बार, चार से इसको काटेंगे चौबीस बार, ठीक है, इक्कीस से काटेंगे इक्कीस एकम इक्कीस और बचेगा हमारे पास चार, इक्कीस दूनी बयालीस, ठीक है, और छः बार। अब इसकी गुणा कर लीजिए, बीस को कर ले, चौबीस को हम बीस प्लस चार लिख लेते हैं गुणा एक सौ छब्बीस, उससे क्या होगा, एक सौ छब्बीस का दो गुना हो जाएगा, एक सौ छब्बीस का गुना दो गुना होता है दो सौ बावन, टू फाइव टू जीरो, और एक सौ छब्बीस की चार से गुणा और कर लें, चार तीन चौबीस का चार हासिल लगा दो, चार दूनी आठ, दस का जीरो हासिल एक, चार एकम चार और एक पाँच। अब देखो जोड़ोगे तो इकाई का अंक कितना बन रहा है चार, तो यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर होना चाहिए, होना चाहिए, चाहे तो आप ऐड कर लो, तो कितना बन जाएगा आपका थ्री जीरो टू फोर, तीन हज़ार चौबीस रुपये आंसर हमारा आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो हमारे क्वेश्चंस के ST 44 के क्वेश्चंस के सोल्यूशंस थे। Thank you everyone.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.